बाहर खड़े होकर बात कर रहे थे, तब ही उने लगा कि कोई पूरी ताकत लगा कर उस दर्वाजे को खोलने की कोशिश कर रहा था, छलावा ने एकदम से चौकते हुए कहा, वहां कोई है, रूप ने कहा, लेकिन भीतर तो सर्फ मैं और अनन्या ही थे, बात में तुम आये अगर हम सब बाहर है तो अंदर कौन हो सकता है, तब ही चलावा को ऐसा लगा जैसे भीतर जो हलचल हो रही थी, वो बिल्कुल शान्त हो गई, चलावा ने कान लगा कर दूसरी तरफ से आ रही आवाज को सुनने की कोशिश की, उसे वहां से कुछ खट-पट की आवाज आई चलावा को अचानक याद आया कि इस दर्वाजे के नीचे का हिस्सा खुल सकता है, चलावा ने रूप का हाथ पकड़ा और लगबग भागते हुए वहां से आगे चला गया और बैठक में सोफे के पीछे छुप गया, रूप ने पूछा, ये तुम क्या कर रहे हो, चलाव चलावा ने तुरंत उसके मूँपर हाथ रखा और बोला, थोड़ी देर चुपो जो प्लीज, तभी उन्हें किसी के कदमों की आहट सुनाई देने लगी जो धीरे-धीरे करके एकदम नसदीक आती जा रही थी, रूप ने कहा, तुम छुपे भी तो ऐसी जगा, यहां से तो दूसरी तरफ का कुछ नहीं दिख रहा, अब सोफे के पीछे से कैसे कुछ दिखेगा, कहीं और छुपना चाहिए था न, तुम रुको अब मुझे देखने दो, इतना कहकर जैसी रूप अपना से रूप पर उठाने लगी तभी छलावा ने तुरंत उसे नीचे खीच और दबी आवाज में बोला, तुम थोड़ी देर चुपचा बैठने का क्या लोगी, रूप मुस्कुराते हुए बोली, तुम्हारा थोड़ा सा टाइम, जो आजकल तुम मुझे बिलकुल नहीं देना चाहते, इस बात पर छलावा शर्माता हुआ इधर उधर देखने गया और जरा सा अपने सिर बाहर निकाल कर देखने की कोशिश करने लगा कि दूसरी तरफ कौन खड़ा है, दूसरी तरफ जो भी था उसे देखकर छलावा हैरान रह गया, उसने देखा कि उस इंसान ने अपने आपको एक गंदी सी चादर से ढख रखा था और एकदम दब सुनाई दे चुकी थी, जब तक छलावा रूप का मुँ बंद करता, तब तक वो पीछे पलट कर सोफे तक आ चुका था और चारो तरफ देखने लगा, छलावा और रूप एकदम से सांस रोग कर दुपके बैठे थे, तभी किसी ने छलावा के सिर पर हलकी सी चपत लगा चलावा एकदम से चौकते हुए उपर देखने लगा और हैरानी से बोला, ध्रूफ तुम हो, ध्रूफ ने अपने होटो पर उंगली रखियो और बोला, हीरे बोलो, जिला क्यो रहे हो, और तुम दोनों यहां क्या कर रहे हो, तुम दोनों को रूमेंस करने के लिए और ध्रूफ से बोला, बंद करो अपनी बख्वास, मैं तुम्हें ढोडने या तक आया था, अचानक हमें लगा कि अभी इधर से कोई कमरे को खोलने की कोशिश कर रहा है, इसलिए हम दोनों यहां छुप गए, ये देखने के लिए कि वहां कौन था, लेकिन वो तो तुम थे, ध्रूफ ने कहा, हाँ वो मैं ही था, छलावा बोला, लेकिन तुम भीतर कैसे गए, मेरा मतलब ये दर्वाजा नीचे से खुलता है या सिर्फ अंदर से, बाहर से तो ये ऐसे नहीं खुलता, तो आखिर तुम भीतर गए कैसे, क्योंकि रूप ने तो कहा था कि जब उसने ताला खोला तो उसने तुम्हें आते हुए नहीं देखा, ध्रूफ ने कहा, ये सब छोड़ो, मुझे हवेली में कुछ ऐसी बाते पता चली है जो बहुत शौकिंग है, लेकिन अभी सबसे पहले हमें यहां से निकलना होगा, बाद में मैं तुम लोगों को सब कुछ जाएं कि वो परिशान होकर यहां तक आ गए, ये सुनकर धुरूफ हैरानी से बोला, भंवरी देवी उससे मिली थी, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, छलावा ने कहा, हालंकि मुझे भी यही लग रहा था कि ऐसा संभव नहीं है, लेकिन अनन्या ने कहा कि वो कभी भी कहीं भी आ सकती है और जा सकती है, तो इस बात पर मैं चुप हो गया, लेकिन तुम इस बात पर इतने हैरान क्यों हो रहे हो, दुरूफ ने कहा, क्योंकि सिर्फ चेरी और ठकुराईन ही नहीं बलकि भंवरी देवी भी उन दोनों के साथ कैद है, इसलिए मैं इतना शौक होकर प लिखती है, उतनी आसान है नहीं, लेकिन मेरी बात तो कोई समझता ही नहीं है, दुरूफ ने कहा, अच्छा ठीक है, तुम अपना रोना बात में रोना, पहले यहां से निकलते हैं, और एक मिनट, मैंने तुम से कहा था ना, कि तुम यहां मता आना, तुम एक घर पर रोना अचाही था तो तुम मेरे पीछे यहां क्यूं आ गया, छलावा बोला, मुझे तुम्हारी बहुत फिक्र हो रही थी ब्रो, घर पर तारा भी बिल्कुल ठीक हो चुकी थी, और ऐसी कोई गरबड मुझे लग नहीं रही थी, और तुम्हारी फिक्र में मुझे बहुत बेच चैनी सी हो रही थी, मुझे से रहा नहीं गया तो इसलिए मैं यहां तक आ गया, फिर ध्रोव ने कहा, अच्छा ठीक है, अब चलो जल्द से जल्द हम घर चलते हैं, रास्ते में हमें अनन्या से भी मिलना है, उसके बाद ध्रोव ने रूप से कहा, रूप एक काम करो, तु मेर भी अपने कमरे में ही है, तुम लोग यहां से निकल सकते हो, द्रोव बोला, ठीक है तो तुम एक काम करो, तुम जल्दी से कमरे में चली जाओ, मैंने चाहता कि अगर गलती से भी कोई हमें यहां देखे तो तुम हमारे साथ दिखाए दो, छलावा ने कहा, सही बात है, अगर हम फंस गए तो हमें बचाने के लिए भी तो कोई होना चाहिए, इस पर रूप मुस्कुरा कर बोली, और ये बात तुम द्रूफ के साथ खड़े हो कर कह रहे हो, अगर तुम्हें द्रूफ नहीं बचा सकता तो तुम्हें लगता है, मैं तुम्हें बचा सकती हो, इत अगर सुमेर सिंग से टकरा भी गया था, अभी ये आगया है, अगर सुमेर को पता चला कि ये अभी अभी आया है, तो पक्की बात है कि उसको पता चल जाएगा कि पहले जो महादेव उससे मिला था, वो मैं ही था, और उसे ये भी पता चल जाएगा कि हवेली में हम उसके खिलाव कुछ प्लान कर रहे हैं। ध्रुव ने कहा, एक काम कर, जाकर इसको भगा यहां से, तब तक मैं यहीं कहीं तेरा इंतजार करता हूँ। छलावा ने कहा, हाँ यही ठीक होगा, क्योंकि इसका सुमेर से मिलना मतलब अपने ही पैर पर कुलहाडी मारना होगा। इतना कहते हूँ भी छलावा ने तुरंद सुमेर का भेश लिया और जिस तरफ से महादेव आ रहा था उधर चला गया। सुमेर को देखते ही महादेव ने अपने साथ खड़े उस आदमी से कहा, ठीके भाया तुम जाओ अपना काम देखो, हम तुमसे बाद में मिलते हैं। महादेव ने इतना कहा और वो आदमी वहाँ से चला गया। फिर महादेव सुमेर से बुला, मुझे पता था मालिक आपको नीन नहीं आ रही होगी, आपने जो काम करने मुझे भेजा था वो मैं कराया हूँ। अनन्या से मिलने तो कोई नहीं आया, लेकिन अनन्या पता नहीं क्यों बार-बार उस कोई वाले हिस्से में आ जा रही थी। ये सुनकर सुमेर बना च्छलावा चुप-चाप महादेव की तरफ देखता रहा। ये देखकर महादेव बोला, क्या हुआ मालिक, हमसे कुछ ग खंटों में जो कुछ भी हुआ वो से भूलने लगा था और उसके दिमाग में कुछ नई चीज चलने लगी थी। वही चीज जो थोड़ी देर पहले च्छलावा और सुमेर के बीच में हुई थी। च्छलावा ये इसले कर रहा था ताकि कल को अगर सुमेर इस तरह की कोई बात शिड़े तो महादेव इंकार न करे बलकि महादेव को यही लगी कि वो सारी चीज़े वाकई में महादेव के साथ हुई थी। एक तरफ जहां छलावा महादेव के दिमाग से वो सारी चीज़े हटा रहा था और कुछ नई यादे जोड़ रहा था वहीं दूसरी कमरे के बाहर ही एक खंबे के पीछे खड़ा था तभी सुमेर के कमरे में उसका मुबाइल बचा द्रूव ने अपने आप से कहा इतनी रात में इसे कौन फोन कर रहा है ना तो इसकी कोई प्रेमिका है न कोई बीवी ऐसे आदमी को भला कौन रात को याद कर सकता है कुछ रिं द्रूव को कुछ शक हुआ द्रूव अपने मन में बोला इस तरह से ये किस से बात कर रहा है जिस तरह से ये अचानक से सीरियस हुआ है ऐसा लग तो नहीं रहा कि ये इनसान या फिर उसकी बात पॉलिटिक्स से जुड़ी हो सकती है अखर ये फोन पर बात किस से कर रहा है द्रूव ने इदर उदर देखो और धीरे से बढ़ता हुआ सुमेर के कमरे की खिड़की के पास चला गया और जुक कर खड़ा हो गया ताकि उसे सुमेर की बात इस पश्ट सुनाई दे सके सुमेर के बोलने की स्पीड थोड़ी सी कम हो गई थी वो दबी हुई आवाज में फोन पर बात करने लगा जिसे सुन पाना बहुत मुश्किल था द्रूव बोला अरे थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ाओ कुछ सुनाई नहीं दे रहा है जब द्रूव सुमेर की बात सुनने की कोशिश करना था तभी अचानक से उसके कंदे पर थपकी पड़ी द्रूव चौकते हुए पीछे पल्टा तो उसने देखा कि वहाँ छलावा खड़ा था द्रूव ने तुरंथ चलावा को नीचे खीचो और अपने होटों पर उंगली रख कर खिड़की की तरफ इशारा करने लगा चलावा उसके इशारे का मतलब बखु भी समझ गया और वो भी ध्यान से सुनने की कोशिश करने लगा कि दूसरी तरफ से क्या आवाज आ रही थी तभी सुमेर की धीमी आवाज आई हाँ हाँ इस बारे में मेरे अलावा मेरी परचाई को भी खबर नहीं है मैंने इस बारे में किसी से कोई जिक्र नहीं किया है मैं इन सारी बातों से उतना ही अंजान हूँ जितना की वो द्रोव और उसकी पूरी पल्टन है किसी को कुछ नहीं पता कि इन सब के पीछे किस का हाथ है लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि आपको मेरे बारे में कहां से खबर मिली और आप ये सब आखिर कर क्यों रहे हैं? क्या मिल जाएगा आपको ये सब करके? कुछ देर तक दूसरी तरफ से जवाब सुनने के बाद सुमेर बोला सुमेर की बात से द्रोव और छलावा दोनों की आखो में हैरानी और चेहरे पर कई सारे सवाल दिखाई दे रहे थे